नेचुरली आपकी eyebrows एंड आपकी eyelashes को थिक बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना होगा एक कंटेनर। उसमें आपको लेना होगा aloevera gel 1 teaspoon. मैं यहाँ पर पतंजलि का aloevera gel use कर रही हूँ, आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो नेचुरल aloevera gel भी यूज़ कर सकते हैं। aloevera gel जो होती है गाइस, ये हमारी हेयर के लिए बहुत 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 ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। हेयर को स्ट्रॉन्ग बनाती है, हेयर को थिक एंड लॉन्ग बनाने में भी हेल्प करती है। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट आपको चाहिए गाइस वो है castor oil, that is अरंडी का तेल। इसे बंगाली में रेड़ी तेल भी बोलते हैं। Castor oil सदियों से हमारी हेयर के लिए एज एन आयुर्वेदा यूज़ होती आ रही है। ये हमारी हेयर फॉल को दूर करती है, हेयर को स्ट्रॉन्ग बनाती है, रूट से हेयर को बहुत ज़्यादा काली एंड घनी भी बनाती है। ये ऑयल नॉर्मल ऑयल से थोड़ी सी थिक है। ये आपको ऑनलाइन से ईजिली मिल जाएंगे, इसकी बाई लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। यहाँ पर मैं 1 teaspoon castor oil use कर रही हूँ। नेक्स्ट एंड लास्ट जो इंग्रेडिएंट आपको चाहिए गाइस वो है tea tree essential oil. तो tea tree essential oil I know बहुत सारे लोगों के पास नहीं होगा, don't worry. अगर आप इसे बाई करना चाहते हो इसके भी ऑनलाइन लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे, या फिर इसके बदले आप विटामिन ई ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। Vitamin E oil easily available होता है, कोई भी मेडिकल शॉप से ये आपको मिल जाएंगे। तो आप एक विटामिन ई की कैप्सूल से ऑयल निकाल के इसमें ऐड कर सकते हो, या फिर tea tree essential oil भी 3 से 4 ड्रॉप इसमें ऐड कर सकते हो। इसके बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस, इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की हो जाएंगे। हमारी यहाँ पर रेमेडी रेडी है। आप इस रेमेडी को स्टोर भी कर सकते हैं अप टू 1 मंथ। आप इसे कोई भी आपके खाली मस्कारा की कंटेनर में इसे स्टोर कर सकते हैं, फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं। ये 1 से 2 महीने तक ईजिली रह जाती है, कुछ नहीं होता है। अभी चलिए देख लेते हैं इसे कैसे यूज़ करना है जिससे आपकी eyelashes, आपके eyebrows थिक बन जाएंगे। तो इसे आपको एवरीडे रात को सोने से पहले यूज़ करना है। रात को सोने से पहले जैसे आप आपकी नॉर्मल स्किन केयर करते हो, उसके बाद इसे आप एक स्पूली में या फिर मस्कारा की वॉन्ड में लेके आपकी eyebrows पर अच्छी तरह से अप्लाई कर लीजिए। अप्लाई करने के बाद मस्कारा की वॉन्ड या फिर स्पूली से ही इसे थोड़ी सी मसाज कीजिए। ईच आईब्रो में आपको 1 मिनट तक इसे अप्लाई करना होगा, मसाज करना होगा, ताकि ये आपकी स्किन पर अच्छी तरह से पेनिट्रेट हो जाए। सेम इसी तरीके से आपको मस्कारा की वॉन्ड या फिर स्पूली में लेके आपकी eyelashes पर भी यूज़ करना है। eyelashes पर इस तरह से आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद आपकी फिंगर से थोड़ी सी इस तरीके से मसाज करना है। ये सिर्फ आपकी आईब्रो या फिर eyelashes के लिए नहीं है, ये आपकी nails के लिए भी काफ़ी बेनिफिशियल है। अगर आपकी nails टूट जाती है या फिर क्यूटिकल्स काफ़ी ड्राई हो गई है तो आपकी nails को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, क्यूटिकल्स को सॉफ्ट बनाने के लिए या फिर nails को जल्दी बढ़ाने के लिए आप इसे आपकी क्यूटिकल्स पर भी अप्लाई कर सकते हैं। इस तरीके से अप्लाई करके थोड़ी देर मसाज कर लीजिएगा। इसे भी आप एवरीडे यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। नॉट ओनली दैट, अगर आपकी हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम है, अगर आपकी हेयर फॉल होती है, आपकी इस तरीके से बैल्डनेस या फिर एलोपेसिया का प्रॉब्लम है तो वहाँ पर भी आप इस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। ये भी आप एवरीडे फॉलो कर सकते हैं। थोड़ी सी अप्लाई करने के बाद इस तरीके से मसाज कर लीजिए। ये भी आप रात को सोने से पहले कर सकते हैं। नेक्स्ट डे आप शैम्पू कर सकते हैं। तो इस तरीके से अगर आप ये रेमेडी यूज़ करते हो गाइस, आपको बहुत सारे रिजल्ट्स मिलेंगे। एंड अगर आप इसे पेशेंसली 15 टू 20 डेज़ यूज़ करते हो तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेंगे।